नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल VANDNA KI RASOI में स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं kharoi aur chane ki daal की सब्जी। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और लगभग खरोई हर टाइम मिल भी जाता है। तो आइए फटाफट बनाते हैं इस सब्जी। chane ki daal में खरोई डाल के बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनता है। और इस सब्जी को आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। और आप लोगों को अगर खरोई ना मिले तो आप आप इसके जगह पे लौकी भी डाल के बना सकते हैं। इसमें chane ki daal को बहुत ज़्यादा गलाया नहीं जाता है। और यहाँ पे देख सकते हैं खरोई लिए हैं, इसमें हम एक आलू भी डालेंगे और chane ki daal भिगाया हुआ हमें चाहिए। और तीन से चार घंटे में आराम से chane ki daal फूल भी जाती है। टमाटर चाहिए, प्याज चाहिए, तीन से चार हरी मिर्च चाहिए। तो सबसे पहले खरोई को हम अच्छी तरह से छील लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही नरम है, लेकिन खरोई का छिलका नरम नहीं होता है, इसलिए इसको हमें अच्छी तरह से छील लेना है। और यहाँ पे देख सकते हैं खरोई में छिलका सबसे ज़्यादा निकलता है। तो चलिए इस छिलका को हम हटा देते हैं। और ये बहुत ही कड़ा होता है, इसलिए इसको अच्छी तरह से निकालना भी पड़ता है। अब इसको देख सकते हैं इस तरीके से हम काट लेंगे। आप चाहें तो इसको गोल गोल भी काट सकते हैं। और यहाँ पे इस तरीके से ये कट के रेडी हो गया। kharoi aur chane ki daal की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे सारी सामग्री रेडी हो गई है। टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, आलू सब कट के रेडी हो गया है। चलिए इसको बनाते हैं फटाफट और बहुत ही स्वादिष्ट। तो यहाँ पे कुकर गर्म हो गया है। इस सब्ज़ी को हम कुकर में ही बनाएंगे। अब इसमें डाल देते हैं दो चम्मच के करीब सरसों का तेल। और सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो तेल यहाँ पे गर्म हो गया है, इसमें डाल देते हैं एक चम्मच पंचफोरन। पंचफोरन में जीरा, मेथी, अजवाइन, घुर्राई और सौंफ होता है। तो एक चम्मच डाले हैं और पंचफोरन अच्छे से चटक गया है। हरी मिर्च डाल दिए हैं और इसमें डाल देते हैं बारीक कटा हुआ प्याज। इसको थोड़ा सा भून लेते हैं। प्याज, हरी मिर्च को थोड़ा भुनने के बाद इसमें डाल देते हैं नमक। आप चाहें तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं, हम यहाँ पे लहसुन नहीं डाले हैं। स्वाद के हिसाब से इसमें नमक डाल देते हैं ताकि यह अच्छी तरह से प्याज टमाटर को गलाएगा। अब इसमें डाल देते हैं टमाटर और इसको थोड़ा भूनते हैं। टमाटर को थोड़ा चलाने के बाद इसमें डाल देते हैं chane ki daal, जो कि फुलाया हुआ chane ki daal है। और इस सब्जी में chane ki daal बहुत ज़रूरी है, इसके बगैर भी बन सकता है, लेकिन इस सब्जी में मेन chane ki daal है। और ये chane ki daal गलाया नहीं जाता है और ये पूरी तरह से पक जाएगा, लेकिन ये दाल जैसा गलाया नहीं जाता है। इसमें डाल देते हैं गरम मसाला, हल्दी पाउडर।
अब इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर। एक एक छोटे चम्मच से सारे मसाले डाले हैं, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। इसमें डाल देते हैं हींग और इस सब्ज़ी में हींग का टेस्ट बहुत ही स्वादिष्ट आता है। इसके बाद इसमें डाल देते हैं जो हम लोग भरवा कलौंजी में मसाला डालते हैं वही मसाला है। इसमें मेन है आपको सरसों का थोड़ा सा पाउडर डालना है। तो ये कलौंजी मसाला बना के रखते हैं तो यहाँ पे हम एक छोटे चम्मच से डाले हैं। इसमें सरसों है, अजवाइन है और खटाई पाउडर है। तो अगर आप कलौंजी मसाला बना के नहीं रखते हो तो एक चम्मच सरसों का पाउडर डाल दीजिए और आधी चम्मच खटाई पाउडर और बस यहाँ पे हो गया। मसाला अच्छी तरह से भुनने के बाद यहाँ पे आलू और खरोई को भी डाल देते हैं। खरोई को और आलू को अब अच्छी तरह से हम भुनेंगे। chane ki daal काफ़ी देर से भुना जा रहा है और मसाले भी अच्छा भुन गया है, लेकिन अब खरोई और आलू को थोड़ा सा भुनेंगे, इसके बाद इसमें पानी डालेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं एकदम मसाला अच्छी तरह से भुनने की वजह से कुकर में छोड़ने लगा। तो दोस्तों यहाँ पे मसाला और सब्ज़ी अच्छे से भुन गया है। अब इसमें डाल देते हैं पानी और पानी उतना ही डालना है जितना कि आवश्यकता है इसमें। ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पतली या बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं रहेगी, एकदम लटपटी रहने चाहिए मसाले के साथ। तो यहाँ पे हम एक गिलास के करीब पानी डाले हैं। तो सब्ज़ी में अच्छा खासा बुलबुला आने लगा। इसमें हम लगा देते हैं कुकर का ढक्कन और इसमें केवल एक या दो सीटी लगाएंगे। तो आइए दोस्तों ढक्कन खोल के देखते हैं कि सब्ज़ी कैसी बनी हुई है। तो यहाँ पे सब्ज़ी फर्स्ट क्लास बन के रेडी है, लेकिन अभी ये सब्ज़ी थोड़ी सी हमें गाढ़ी चाहिए तो गैस को एकदम मीडियम रखे हैं और इस सब्ज़ी को थोड़ा सा मैश करते हैं। मैश करने के बाद ये सब्ज़ी अच्छी खासी गाढ़ी हो जाएगी और स्वादिष्ट भी लगेगी। तो इस तरीके से इसको कुकर में ही मैश कर लेंगे और हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बन के रेडी है। तो देख सकते हैं इस तरीके से इसको बस मैश करना है। देखिए गाढ़ी भी हो गई और हमारा चने की जो दाल है वो एकदम खड़ा खड़ा भी दिख रहा है और वो नहीं गलेगा, लेकिन हाँ खाने में वो बिल्कुल कच्चा भी नहीं रहेगा। अब इसमें डाल देते हैं हरी धनिया और थोड़ा सा गार्निश के लिए भी रख लेते हैं। और ये सब्ज़ी देखिए फर्स्ट क्लास बन के रेडी है। chane ki daal और kharoi ki sabji बन के बिल्कुल रेडी है। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके साथ आप गर्मा गर्म रोटी, पराठा, चावल खा सकते हैं।
तो दोस्तों, यहाँ पे chane ki daal और kharoi ki sabji बनके एकदम रेडी है और इसको थोड़ा सा धनिया से गार्निश कर दीजिए। और देख सकते हैं कितनी गाढ़ी और कितनी swadisht sabji बनी है, एकदम लटपटी सी। और देखिए chane ki daal भी एकदम हो गया है, कहीं से कच्चा नहीं है। और इस सब्जी को आप ज़रूर बनाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को ये सब्ज़ी की रेसिपी अच्छी लगी हो, हमारा बनाने का तरीका आप लोगों को अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और जो भी हमारे चैनल पे नए हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और इस सब्ज़ी को बना के कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।